दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे कि आप पोस्ट ऑफिस की नेट बैंकिंग यूज कर रहे हो और किसी कारणवश आप नेट बैंकिंग का जो है लॉगिन पासवर्ड या ट्रांजैक्शन पासवर्ड भूल गए हो तो किस तरह से आप जो है इसको रीसेट करके और नया पासवर्ड जो है क्रिएट कर सकते हो। तो इस वीडियो में मैं आपको कंप्लीट प्रोसीजर बताऊंगा। वीडियो को लास्ट तक देख के आप भी ईजिली जो है Post Office Net banking का जो है लॉगिन पासवर्ड व ट्रांजैक्शन पासवर्ड जो है नया क्रिएट करें। Post Office Net banking का जो है पासवर्ड रीसेट करने के लिए आपको जो भी ब्राउज़र यूज करें, ब्राउज़र का सर्च बॉक्स सबसे पहले जो है ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद सर्च बॉक्स में आपको टाइप कर लेना है Post Office Net banking, यानी हमारे को जो है Post Office Net banking का जो पेज है वो ओपन करना है। उसी के द्वारा हम जो है ये प्रोसेस जो है पासवर्ड री-, रीसेट का प्रोसेस कर सकेंगे। तो इस तरह का पेज आ जाएगा। इसमें सबसे जो पहला लिंक दिया हुआ है department of post internet login, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना। जैसे ही आप इसके ऊपर क्लिक करोगे, क्लिक करते ही इस तरह का पेज आपके सामने जो है खुल के शो हो जाएगा। अगर आपको सब कुछ पता है तो you-, user आईडी डालो, कैप्चा डाल के इसमें लॉगिन हो जाना है। परंतु अभी हमारे को जो है पासवर्ड पता नहीं है, यानी पासवर्ड हम भूल गए हैं, तो Forget Password का जहाँ पर मैंने नीचे एरो मार्क किया है उसके ऊपर क्लिक करना है। जैसे क्लिक करोगे इस तरह से पेज आ जाएगा, mode to set password online, और नी-, इस तरफ जो कंटिन्यू का ऑप्शन दिया हुआ है इसको आपको जो है कंटिन्यू कर देना है, जहाँ पर मैंने एरो मार्क किया है। जैसे ही आप इसको कंटिन्यू करोगे नेक्स्ट पेज में इस तरह का ऑप्शन आ जाएगा, यूजर डिटेल्स, आपकी यूजर आईडी यानी आपने जो यूजर आईडी इसमें सेट कर रखी है वो, और जो ये कोड दिया गया है ये कोड डाल के और जो कंटिन्यू का ऑप्शन दिया हुआ कंटिन्यू कर देना। जैसे आप इसको कंटिन्यू करोगे फिर नेक्स्ट पेज खुल के इस तरह से शो हो जाएगा। इसमें Forget Password सेलेक्ट ऑप्शन, यानी ऑप्शन आपको सेलेक्ट करना है। पहला ऑप्शन है using security question and answer, second है using account number and date of birth, यानी अगर आपने पासवर्ड बनाते समय सिक्योरिटी क्वेश्चन आंसर याद है तो पहले से आप रीसेट कर सकते हो। अकाउंट नंबर या डेट ऑफ बर्थ से करना चाहते हो तो सेकंड वाले पर, तो मैं account number date of birth से करना चाहता हूँ, उसके ऊपर क्लिक करके कंटिन्यू कर दिया। अभी इसमें अकाउंट आईडी यानी आपका जो है सेविंग बैंक का, यानी आपका जो पोस्ट ऑफिस का सेविंग बैंक का अकाउंट नंबर है वो, डेट ऑफ बर्थ, ये दोनों चीज़ें आपको जो है यहाँ पर एंटर करनी है और जो है कंटिन्यू कर देना है। अकाउंट आईडी में कई बार मिस्टेक हो जाती है तो यहाँ पोस्ट ऑफिस का जो आपका सेविंग बैंक अकाउंट है वो डालना, डेट ऑफ बर्थ और कंटिन्यू कर देना। जैसे आप कंटिन्यू करोगे इसमें जो आपका रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर है उसके ऊपर आपके पास एक वन टाइम पासवर्ड यानी ओटीपी आ जाएगा। ओटीपी का जो बॉक्स बना हुआ है उसमें वो ओटीपी हमारे को इंटर करना है और ओटीपी को इंटर करने के बाद जो है कंटिन्यू कर देना है। तो इस तरह से बहुत ही ईजी प्रोसीजर है। आप स्टेप बाय स्टेप जो है अपना पासवर्ड को ईजिली जो है रीसेट करके और नया पासवर्ड बना सकते हो। तो जैसे ही मैंने इसको ओटीपी डाल के रीसेट किया, पासवर्ड किस तरह से बनाना है, पासवर्ड में कितने जो है करेक्टर होने चाहिए, क्या-क्या होना चाहिए, उसका जो है पूरा का पूरा यहाँ पर डिटेल दिया हुआ है, आपको पढ़ लेना है। तो पढ़ के और फिर यहाँ पर आप जो है दोनों ही पासवर्ड इसमें जो है रीसेट कर लेना। यानी लॉगिन पासवर्ड, यानी लॉगिन पासवर्ड वो होता है जिसके द्वारा हम जो है नेट बैंकिंग में जो है लॉगिन होते हैं, और जो ट्रांजैक्शन पासवर्ड यानी आप जो कहीं ट्रांजैक्शन करते हो तो उस समय जो है ट्रांजैक्शन पासवर्ड आपको काम में आता है, तो वो भी जो है आप यहीं से जो है री रीसेट करके और नया बना लेना। ये दोनों पासवर्ड जो है एक साथ बना लोगे तो ठीक रहेगा, नहीं फिर एक बार ये एक बार ये, तो आप जो है दोनों ही पासवर्ड यहाँ पर जो है नया बना लेना है। तो यहाँ पर अभी देखो चेक बॉक्स बना हुआ सेट इंटरनेट लॉगिन पासवर्ड, तो इस चेक बॉक्स के ऊपर भी आपको क्लिक कर देना है और नीचे जो सेट ट्रांजैक्शन पासवर्ड, जो सेट ट्रांजैक्शन पासवर्ड है उसके ऊपर भी आपको जो है चेक बॉक्स है उसके ऊपर टिक मार्क कर देना है और ये पासवर्ड आप जो है बना के और कंटिन्यू कर देना। बस ध्यान रखने वाली कुछ एक बातें हैं कि आपका जो पासवर्ड आपने तीन बार पहले जो यूज किया है वो पासवर्ड आपको जो है इसमें यूज नहीं करना है और ऊपर जो टर्म्स एंड कंडीशन दी हुई है उसमें भी पूरी बात लिखी हुई है, तो आप वहीं से रीड करके और जो है पासवर्ड बनाएं। और जैसे ही ये पासवर्ड बना के आप फिल करके और इसको कंटिन्यू करोगे, देखो पासवर्ड चेंज सक्सेसफुली, इस तरह से आपका जो है पासवर्ड सक्सेसफुली जो है चेंज हो जाएगा, नया पासवर्ड जो है क्रिएट हो जाएगा। फिर भी दोस्तों इसके regarding post office internet banking के रिगार्डिंग किसी भी प्रकार की कोई क्यूरी हो, कुछ नहीं समझ में आ रहा हो, कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें, मेरे से जितना हो सकेगा पूरी हेल्प करूँगा। वीडियो देखने के लिए सभी का धन्यवाद, thank you.